hii everyone, आज मैं आप, आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही यम्मी सी रेसिपी जो कि है बथुए की रेसिपी। तो सर्दियों में बथुआ बहुत आता है और ये खाना भी चाहिए क्योंकि इसकी जो तासीर है वो गर्म होती है, तो इसकी वजह से बॉडी को गर्म रखता है। तो बथुए का साग, बथुए की दाल, ये सब चीज़ें तो आपने बहुत खाया होगा। तो चलिए आज मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ बहुत ही अच्छी सी रेसिपी जो कि आप लोग सब्जी वगैरह खा खा के बोर हो गए हैं तो आप लोग इसको ट्राई कर सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो यहाँ पे मैंने बथुआ लिया था जिसको हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पत्ते अच्छे से तोड़ तोड़ के रख लिए हैं क्योंकि इसके साथ में और भी पत्ते आ जाते हैं और भी चीज़ों के, तो वो सब हमको साफ़ करना होता है। और हम सिर्फ यहाँ पे बथुए के पत्ते जो है, जो सॉफ्ट सॉफ्ट वाले होते हैं, वो सब तोड़ तोड़ के रखेंगे। तो इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है हमको। तो देख सकते हैं मैंने ले लिया है यहाँ पे। और इधर देखिए मैंने सबका जितना बथुआ था मेरे पास, मैंने ज़्यादा नहीं लिया था, एक गड्डी लिया था, तो इतना काफ़ी होता है। तो यहाँ पे मैं इसको तोड़ के रखूँगी एंड उसके बाद से इसको काटेंगे। तो आप चाहें तो चाकू से भी काट सकते हैं या फिर कैंची से भी काट सकते हैं। मुझे कैंची से काटना अच्छा लगता है तो मैं इससे काटती हूँ। तो देखिए कितने आसानी से इससे चॉप हो जा रहा है ये। तो इससे ना बहुत फाइन चॉप होता है, इसी की वजह से मैं इससे कैंची से काटना पसंद करती हूँ। तो इसको हम काट लेंगे इस तरीके से। रफली चॉप करना है, बहुत ज़्यादा बारीक या मतलब बहुत वैसा नहीं करना है हमको। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे काट लिया है इसे एंड उसके बाद से हम इसे अच्छे से वॉश करेंगे क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है फ्रेंड्स इस टाइम पे। तो इसको अच्छे तरीके से तीन से चार पानी धोएंगे। तो यहाँ पे मैं इसको धो लूँगी अच्छे से। और फ्रेंड चैनल पे और भी बहुत सारी वीडियोस है, आप लोग एक बार जा कर के ज़रूर देखें। और मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स। मुझे बहुत मोटिवेशन भी मिलता है एंड ये लगता है कि चलो हम जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, हमको करते रहना है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और उसके बाद से देखिए मैंने यहाँ पे एक दो पानी धो लिया इसको अच्छे से। और जब हमको ऐसा लगेगा कि हमारा जो बथुआ है वो अच्छे से धुल गया है तब हम इसको निकाल लेंगे। तो इधर निकाल दिया था मैंने। और यहाँ पे एक मैंने चाय बनाने वाला जो पैन होता है ना, मैं उसमें रखूँगी। आप चाहे तो कढ़ाई में भी इसको बॉईल कर सकते हैं, हमें इसको बॉईल करना है, मतलब एक स्टीम लगानी है बस। तो यहाँ पे मैं निकाल के इसको रख दूँगी और इसको हम भाप लगा लेंगे। और ज़्यादा नहीं, पाँच से दस मिनट में ये हो जाएगा। तो बस यहाँ पे इसको सब निकाल के अच्छे से और रख देंगे। तो देख सकते हैं कितना साफ़ हो गया, पहले कितना गंदा दिख रहा था, अब कितना साफ़ हो गया। हमने इसे बहुत अच्छे से धो लिया है एंड अब बस थोड़ा सा एक कप जितना पानी डाल करके इसको हम रख देंगे गैस पे भाप लगने के लिए, मतलब स्टीम लगने के लिए। तो इसको मैं ढक करके रख दूँगी मीडियम फ्लेम पे। तो देख सकते हैं अच्छे से उबल गया है एंड अब हम इसको बंद कर देंगे।
तो फ्रेंड, और जो भी आप हरी सब्जियाँ बनाएं उसमें आप ये बॉईल करते टाइम थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो इसकी वजह से जो इसका कलर है वो ऐसे का ऐसे ही रहेगा, मतलब बहुत अच्छा कलर आएगा, ग्रीन कलर बहुत अच्छा निकल के आता है। तो मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया था, तो इसकी वजह से देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा कलर आया है बथुए का। तो अब हम इसको अच्छे से निकाल लेंगे केयरफुली, क्योंकि बहुत गर्म है ये। तो बस मैंने यहाँ पे निकाल लिया है इसको। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। एंड उसके बाद से इधर मैंने दही ली थी, तो ये मैंने हाफ़ के जी दही लिया, आप चाहें तो कम भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी दही लिया है और इसको इस तरीके से मथेंगे। तो मैं इसकी हेल्प से मथूँगी, आपके पास अगर कोई और ऑप्शन हो या जो ब्लेंडर होता है उससे आपको मथना हो तो आप उससे भी कर सकते हैं। तो देखिए इससे बहुत ईजी रहता है, फटाफट हो भी जाता है। तो मैं इससे इसको मथ लूँगी अच्छे से। तो दो से चार मिनट में अच्छे से मथ जाती है हमारी जो दही है। और उसके बाद से हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है ये। और ये यहाँ पे मैंने जो बथुआ लिया था उसको मैंने पीस के लिया है। तो बथुए में बिना बिना पानी डाले हम उसको पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पीस लिया था और पीस के उसके बाद से मैं इसमें दही में मिक्स कर दूँगी इसे। तो फ्रेंड, ये बहुत ही टेस्टी सी यम्मी सा रायता बन जाता है हमारा बथुए का, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप लोग को अगर बथुआ पसंद नहीं है खाना तो इस तरीके से आप लोग बनाएंगे तो आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत पसंद भी आएगा सबको घर में। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। एक्चुअली मुझे भी पहले बथुआ खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन जब से मैं इस रेसिपी से बनाने लगी bathua ka raita, तब से मुझे और मेरे घर में भी सबको बहुत पसंद है ये। तो देखिए बस अब इस तरीके से सभी बथुआ को मैंने इसमें डाल लिया। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। और फिर दोबारा हम इसको मथेंगे तो देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो यहाँ पे मैं इसको और अच्छे तरीके से मथती रहूँगी ताकि जो हमारी दही थोड़ा बहुत भी रह गया होगा और फिर हमारा जो बथुआ है वो पूरा अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। तो बस ये हो गया, पाँच मिनट लगता है पूरा अच्छे से मिक्स करने में इसको। तो कर दिया मैंने यहाँ पे। और अब हम इसको पूरा अच्छे से क्लीन कर लेंगे। एंड क्लीन करने के बाद से मैं यहाँ पे डालूँगी थोड़ा सा नमक। तो मुझे नमक और काला नमक दोनों डालना अच्छा लगता है इसमें, तो मैं यहाँ पे सादा नमक और काला नमक दोनों ही नमक ऐड करती हूँ इसमें। एंड उसके बाद से थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड करती हूँ। आप चाहें तो जो तीखी वाली लाल मिर्च होती है वो भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको यहाँ पे सिर्फ कलर के लिए ऐड कर रही हूँ, क्योंकि तीखे के लिए मैं लाल मिर्ची, सूखी लाल मिर्ची डालूँगी। तो इधर तड़के के लिए कुछ सामान लिया था मैंने, जिसमें मैंने ली थी थोड़ी सी हींग और काली वाली जो सरसों होती है वो ली थी और थोड़ी सी लाल मिर्ची ली थी। तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमें थोड़ा सा ज़्यादा तीखा पसंद है तो मैं चार से पाँच लाल मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ।
और हमने यहाँ पे थोड़ा सा सरसों का तेल डाला था, इसको हम थोड़ा गर्म कर लेंगे एंड उसके बाद से इसमें जो राई ली थी, जो सरसों के दाने लिए थे, वो हम इसमें डाल देंगे। तो सरसों का जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है। किसी भी रायते में, बूंदी का raita बनाती हूँ मैं, उसमें भी सरसों ज़रूर डालती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। तो आप लोग भी ऐसे ज़रूर बना करके देखें। और उसके बाद से डाइजेशन के लिए हींग तो बहुत ही अच्छी होती है, तो हींग तो ज़रूर हमको डालना चाहिए। तो हींग भी मैंने डाला इसमें थोड़ा सा। एंड उसके बाद से अगर आपको हींग खाना पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, वैसे खानी चाहिए, हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। तो एंड उसके बाद से मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची भी डाल दी है, तो इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे। तो देखिए यहाँ पे इसको अच्छे से भूनने के बाद से तब हम इसमें ऐड करेंगे। और जब ये वाला स्टेप आप लोग करें तो बहुत ही केयरफुली करें, क्योंकि ये जो तड़का है ये बहुत उड़ता है। तो इसको अच्छे से ढक दें और कुछ टाइम के लिए इसको छोड़ दें, उसके बाद से इसको हटा करके चेक करें। तो बस लग गया हमारे रायते में तड़का, जो कि बहुत ही अच्छा दिख रहा है देखने में। देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही यम्मी सा, एकदम टेस्टी सा, डिलीशियस सा raita बनके तैयार है। आप लोग इसे ज़रूर एंजॉय करें और मेरे साथ कमेंट में ज़रूर शेयर करें कि कैसी लगी आप लोगों को मेरी रेसिपी। तो video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली video में, तब तक।